दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम हल्दी के गुणों के बारे में बात करेंगे। इसे एक हल्दी की मदद से आप अपने शरीर की कई सारी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। चलिए आज मैं आपको बताता हूं हल्दी का इस्तेमाल करना कैसे है। एक गिलास गुनगुने पानी में एक तिहाई चम्मच यानी एक चम्मच का तीसरा भाग इतनी मात्रा में हल्दी को मिलाकर पी लेना है। एक चीज का ध्यान रखें कि आपको पैकेट वाला हल्दी नहीं लेनी है, आपको गांठ वाली देशी हल्दी लेनी है। इसके अंदर वो सारे गुण होते हैं जो आपके शरीर को स्वस्थ रखने के लिए चाहिए। पैकेट वाली हल्दी से शरीर को कोई फायदा नहीं मिलता। इसमें तरह तरह की मिलावटी चीजें होती हैं जो कलर ही छोड़ती हैं। आपको पंसारी की दुकान से गांठ वाली हल्दी मिल जाएगी। घर पर इसको पीसकर इसका पाउडर बना लेना है और एक तिहाई चम्मच हल्दी को इस पानी में मिलाकर रोज सुबह खाली पेट सिप सिप करके पी लेना है। हमारे Ayurveda की किताब अष्टांग हृदयम, जो कि आज से हजारों साल पहले महर्षि वाग्भट जी ने लिखी थी, उन्होंने हल्दी के गुणों का विस्तार से वर्णन किए हैं। उन्हीं गुणों के कारण हमारे पूर्वज खाने पीने की चीजों में शामिल किए हैं। इसलिए हर घर के किचन में हल्दी रहती है, क्योंकि यह गुणों का भंडार है। यकीन मानिए दोस्तों, इससे आपके शरीर को इतना फायदा होगा कि आप सपने में भी सोच नहीं सकते। आपके शरीर के जितने भी रोग हैं जड़ से खत्म हो जाएंगे। इसको पीने से आपके शरीर के अंदर के सारे जहरीले पदार्थ बाहर हो जाएंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम मजबूत होता है, चेहरे पर ग्लो आएगा, वीर्य बल बढ़ेगा, वीर्य गाढ़ा हो जाएगा, शरीर की कमजोरी दूर हो जाएगी, एनर्जी आएगी। महिलाओं के लिए भी ये बहुत फायदा करती है। पीरियड्स ठीक से नहीं आते, कमर में दर्द रहता है, लिकोरिया यानी कि सफेद प्रदर की प्रॉब्लम रहती है, और भी कई सारे प्रॉब्लम्स होते हैं जो डॉक्टर्स को बताने में शर्म महसूस करते हैं, उन सारी प्रॉब्लम्स को भी ये ठीक कर देती है। इसके अलावा ये आपके हार्ट को मजबूत करेगी। आपका हार्ट अगर सही से काम नहीं करता, खून गाढ़ा होकर धमनियों यानी नसों में खून जमने लगता है, जिसके लिए डॉक्टर खून पतला करने के लिए दवाइयां देते हैं। लेकिन सिर्फ ये हल्दी की मदद से आप इसको ठीक कर सकते हो। ये आपके बॉडी में एंटीसेप्टिक की तरह वर्क करेगी, शरीर में ब्लड का फ्लो अच्छा हो जाएगा, सारी नसें पूरी तरह से खुल जाएंगी, हार्ट ब्लॉकेज की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको कभी भी हार्ट अटैक नहीं आएगा। आपके स्किन से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम, चेहरे पर समय से पहले झुर्रियां आना, पिंपल्स आना, कील मुहासे, दाने, फुंसियां निकलना, स्किन का ड्राई हो जाना, चेहरे पर ग्लो ना होना, झाइयां, दाग, ये सारी स्किन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है ये haldi pani ठीक करती है। इसके अलावा ये आपके किडनी को हेल्दी रखती है, क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट है जो आपके शरीर की फिल्टरेशन सिस्टम को सही करती है।
शरीर के अंदर जितने भी टॉक्सिन्स यानी कि जहरीले पदार्थ हैं उसको बॉडी से बाहर कर देती है, जिससे आपके शरीर की किडनी की कार्य क्षमता बढ़ती है, आपके लीवर मजबूत होते हैं, लीवर के डैमेज हो रहे सेल्स को रिपेयर करने का काम करते हैं। बॉडी में लीवर के सही काम करने से भोजन को पचाने में आसानी होता है। जी हाँ, अगर लीवर में थोड़ी भी खराबी हुई तो आपका मोटापा बढ़ेगा, खाना ठीक से नहीं पचेगा, मेटाबॉलिज्म धीमा हो जाएगा। तो लीवर का हमारी बॉडी में बहुत महत्व है। लीवर हेल्दी रहने से आपका खाना यानी भोजन पूरी तरह से पचेगा, तो आपका मेटाबॉलिज्म रेट भी बढ़ेगा और आपके शरीर में एक्स्ट्रा अनचाही जो फैट है, चर्बी है, वो नहीं जमेगी। इसके अलावा आपको कब्ज की प्रॉब्लम रहती है, हाजमा गड़बड़ रहता है, टॉयलेट सही से नहीं आता, कभी पेट खराब हो जाता है तो कभी डायरिया हो जाता हो, पेट में गैस एसिडिटी बनती है, गंदी डकार आती है, खट्टी डकार आती है और इसकी वजह से पूरा दिन खराब जाता है, सिर में दर्द रहता है, माइग्रेन की प्रॉब्लम रहती है, किसी भी काम को करने का मन नहीं करता, मन चिड़चिड़ा रहता है, शरीर में सुस्ती रहती है, आलसमन रहता है। तो ऐसे में haldi pani आपके शरीर में बहुत ही इफेक्टिव काम करेगी। इसके सेवन से आपका डाइजेशन इंप्रूव होगा, आंतें आपके कोलन जो है वो सही तरीके से काम करेगी। haldi में नेचुरल रूप से एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट काफी मात्रा में पाए जाते हैं, जिसकी वजह से यह शरीर की इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। गर्म पानी haldi मिलाकर पीने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। कोई भी बीमारी आपके आसपास भी नहीं फटकेगी। haldi के अंदर इतनी शक्ति है। साथ ही ये एंटीवायरल का काम करती है। वैसे भी अभी बारिश का मौसम शुरू हो गया और बारिश का मौसम आप जानते हो कि ये बीमारियों का मौसम होता है। इस मौसम में वायरल वायरस तेजी से फैलते हैं, तो इससे खुद को बचाव करने के लिए आपको इम्यूनिटी को बूस्ट करना होगा। आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होनी चाहिए। तो इसके लिए आप लगातार 15 दिनों तक इस haldi pani का सेवन करें और सुबह खाली पेट करें। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो haldi में करक्यूमिन पाई जाती है, जो कैंसर जैसे भयंकर बीमारी से भी बचाती है। इसके अलावा haldi pani पीने से दिमाग तेज होता है। सुबह के समय खाली पेट haldi का गुनगुना पानी पीने से दिमाग तेज और एक्टिव रहता है। बॉडी में किसी भी तरह की सूजन हो और वह किसी दवाई से ठीक नहीं हो रही हो तो आप haldi वाला पानी का सेवन करें। haldi में पाया जाने वाला करक्यूमिन तत्व सूजन और जोड़ों में होने वाले तेज दर्द को ठीक करता है। सूजन की ये अचूक दवा है। वजन को कम करने के लिए भी ये haldi वाला जो पानी है बहुत ही अच्छी होती है। haldi का करक्यूमिन तत्व बॉडी में आसानी से घुल जाता है और शरीर में फैट बढ़ाने वाले टिश्यूज को बनने से रोकता है। अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो इसका सेवन जरूर करें। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आपका वजन कम होता हुआ दिखेगा। haldi शरीर के किसी भी अंग में होने वाले दर्द को दूर करने में बहुत हेल्प करती है। हड्डी टूट जाने पर, मोच आने या फिर किसी भी अंदरूनी चोट के दर्द से छुटकारा पाने के लिए गर्म दूध में haldi मिलाकर पीना बहुत ही फायदेमंद होता है।
तो अगर आपको जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द या फिर मोच की वजह से दर्द हो या शारीरिक किसी भी तरह का दर्द हो, और रात के सोने से एक घंटा पहले इस हल्दी वाले दूध का सेवन कर लें, इसे दर्द में आपको बहुत फायदा मिलेगा। हल्दी का इस्तेमाल लगभग सभी लोग कर सकते हैं, सिर्फ गर्भवती महिलाएं इसका सेवन ना करें। दोस्तों, यह है हल्दी के चमत्कारी फायदे, इसे जरूर अपने डाइट में शामिल करें, स्वस्थ रहें। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।